नमस्कार फ्रेंड्स, मैं रितेश कुमार, आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल DK technical Gya में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग सीखेंगे अपने mobile se E Epic या E voter card कैसे download करें। तो चलिए फ्रेंड्स, video को शुरू करते हैं। video अच्छा लगे तो लाइक करें, subscribe करें और साथ में घंटी का आइकन भी दबा दें। तो चलिए मैं आपको mobile के स्क्रीन पे ले चलता हूँ। यहाँ पे आप लोग अपने mobile के स्क्रीन पे गूगल क्रोम की वेबसाइट पे जाएंगे। वहाँ पे आप लोग सिंपल क्लिक करेंगे एन वी एस पी। इसको टाइप करने के बाद एक नया पेज ओपन होके आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल का ऑफिशियल वेबसाइट आ गया है। यहाँ पे आप लोग अपना download E Epic download कर सकते हैं, ई के वाई सी भी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि यहाँ पे आप लोग 25 से 31 जनवरी तक जिन लोगों का नया voter card बना है वो लोग यहाँ से download कर सकते हैं अभी। और 1 फरवरी के बाद यहाँ से सभी लोग download कर सकते हैं जिनका mobile नंबर रजिस्टर्ड है। और mobile नंबर रजिस्टर नहीं है तो वो लोग अपना ई के वाई सी करके mobile नंबर रजिस्टर करा सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे सिंपली टाइप कर सिंपली लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। अगर आप लोग पहले से लॉगिन यूज़र आईडी बना के रखे हैं तो आप लोग लॉगिन हो जाइएगा, नहीं बनाए हैं तो यहाँ पे don't have account register new user यहाँ पे क्लिक करके अपना एक यूज़र नेम और पासवर्ड बना लेंगे। यहाँ पे mobile नंबर डालेंगे और यहाँ पे कैप्चा कोड भरेंगे। उसके बाद सेंड ओटीपी, ओटीपी के बाद आपको ओटीपी आएगा। उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अपना EPIC number, email ID, password generate कर लेंगे। उसके बाद रजिस्टर हो जाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड और पासवर्ड और यूज़र आईडी डाल के दिखा रहा हूँ। यूज़र नेम और पासवर्ड, उसके बाद कैप्चा कोड डालने के बाद यहाँ पे आप लोग सिंपली रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आप सबके सामने एक नया पेज ओपन होके आएगा, जहाँ से आप लोग अब ई download E Epic कर सकते हैं। तो हम लोग सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और अपना EPIC, EPIC नंबर यहाँ पे डालेंगे। EPIC नंबर वो होता है जो आपके voter आईडी कार्ड में लिखा होता है। तो सिंपली हम लोग अपना EPIC नंबर डालेंगे और उसके बाद अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे। आप जिस स्टेट से हैं वो अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप लोग यहाँ सर्च पे क्लिक करेंगे। सर्च पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे दिखा रहा है नो रिकॉर्ड फाउंड, यानी कि मेरा अभी mobile नंबर रजिस्टर नहीं है और मेरा पुराना voter आईडी कार्ड है, तो मैं यहाँ से अभी download नहीं कर सकता हूँ। इसके लिए मुझे एक जनवरी एक फरवरी तक वेट करना होगा। और इसके बाद जैसे ही ये पोर्टल खुलता है तो मैं आप लोगों को download करके दिखाऊंगा कि कैसे download होता है। तो फ्रेंड्स, video कैसा लगा एक लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिए ताकि मैं इसके आगे भी video बनाऊं। धन्यवाद।